कासगंज गांव में भोला अपने सौतेले पिता और अपनी मां के साथ रहता था। भोला को गांव में सब लोग भोंदू बोलते थे। उसकी मां और पिता उसे बहुत प्यार करते थे। भोला अपने नाम की तरह बहुत भोंदू था। पिता उसे समझाया करते थे। गांव वाले अक्सर उसे बेवकूफ बना देते थे। पिता, भोंदू, ओ बंधु, इधर तो आ भोंदू, ये ले पाँच रुपए सामान के, फटाफट रामदीन को दे आ। बोलकर आया हूँ कि अभी भेज रहा हूँ। भोला, जी पिताजी, अभी दे आता हूँ। पिता, हाँ, लेकिन काम करके जल्दी आ जाना। गांव के पीपल के पेड़ के नीचे कुछ लोग जुआ खेलते थे। आदमी, हे भगवान, यह मैंने क्या अनर्थ कर दिया। मुझे लगा था कि बाजी जीत गया, रुपए दुगने हो जाएंगे, पर सारे के सारे जुए में हार गया। अब मुन्नी की दवा कहाँ से आएगी? सामने से भोंदू जा रहा था। आदमी मन में, ये भोंदुआ कहाँ जा रहा है? पूछता हूँ, शायद कोई मदद कर दे। आदमी, भोंदू, ओ भोंदू, कहाँ भागे जा रहे हो भैया? जरा रुको तो। भोला, अरे मैं जल्दी में हूँ, बापू ने पाँच रुपए रामदीन काका को जल्दी से देकर आने को कहा है। आदमी मन में, पाँच रुपए, अरे रे, मुझे मिल जाएं। इस भोंदुआ से पाँच रुपए ऐंठना कोई ज्यादा बड़ा काम नहीं है। आदमी, अरे भैया सुनो तो, मैं बहुत मुश्किल में हूँ भैया, तुम बहुत दयावान हो, थोड़ी मदद कर दो। भोला, क्या हो गया, ऐसा क्यों बोल रहे हो? आदमी, भाई, मुन्नी की तबीयत बहुत खराब है, मुझे एक महीने से कोई काम नहीं मिला, बेरोजगार घूम रहा हूँ, तुम ये पाँच रुपए मुझे दे दो। भोला, नहीं नहीं, बापू गुस्सा करेंगे। आदमी, भाई, आज दवाई लाना जरूरी है, मैं पक्का कुछ भी करके कल तक तुम्हें रुपए वापस कर दूंगा। तुम रामदीन को कल दे देना, कुछ नहीं बिगड़ेगा। भोला, कल? आदमी, हाँ भैया, पक्का कल दे दूंगा, आज मदद कर दो। भोंदू ने उसे रुपए दे दिए। आदमी, भगवान तुम्हें खूब तरक्की दे भैया। भोंदू ने घर आकर पिता को सब बता दिया। पिता, अरे इस सौतेले बेटे को इसलिए पाल पोस कर बड़ा किया कि हमारे बुढ़ापे की लाठी बनेगा, पर यह मूर्ख राज तो बिल्कुल भोंदू है। माँ, अजी आप बबुआ को ऐसा क्यों बोल रहे हो? पिता, किसी को याद भी है कि इसका नाम भोंदू नहीं बबुआ है। इस बुढ़ापे में इतनी ताकत नहीं, मैं इसे नहीं पाल सकता। पिता भोंदू से, तुम चले जाओ यहाँ से। माँ, अरे आप क्या कह रहे हो, वह कहाँ जाएगा, मैं अपने बेटे के बिना नहीं रहूंगी। हाँ। पिता, तुम्हारी वजह से ही तो यह आज ऐसा है, लाड प्यार ने लड़के को बर्बाद कर दिया है, जाने दो इसको, इसी बहाने शायद कुछ अक्ल आ जाए। पिता भोंदू से, कोई काम धंधा कर ले, रुपए पैसे की कीमत समझ जाएगा। माँ, नहीं नहीं, मैं इसे कहीं नहीं जाने दूंगी। पिता, तो तुम भी इसके साथ हो लो, देखता हूँ ये बबुआ तुमको पालता है या तुम इसे। पिता भोंदू से, ओ बबुआ, सुबह होते ही यहाँ से चले जाना तुम, बता रहे हैं।
और सुनो, इस घर के आसपास भी दिखाई मत देना। ससुरा बिल्कुल ही गैर जिम्मेदार हो गया है। पिता माँ से खबरदार जो तुमने कोई चालाकी दिखाई या इसकी कोई मदद की तो। सुबह पिता के जाने के बाद भोंदू घर से जाने लगा। माँ, सुन, मैं पीछे वाली कोठी की खिड़की खोल दूंगी, तू रात को चुपके से अंदर आ जाना। समझ गया ना? भोंदू, ठीक है माँ, जा और रात को छुपकर आ जाना। भोंदू घूमते घूमते एक वीरान जंगल से गुजर रहा था। भोंदू, अरे वाह, अमरूद का पेड़। उसने पेड़ पर पत्थर फेंका। नीचे पत्थर गिरते ही जोर से आवाज आई, टन। भोला, ये कैसी आवाज है भैया? हटो, मैं तो अमरूद तोड़कर ही रहूंगा। उसने फिर से एक पत्थर उठाया और अमरूद की तरफ देख मारा। पत्थर के नीचे गिरते ही दोबारा से आवाज आई, टन। भोंदू, फिर आवाज। उसने पेड़ के पीछे जाकर देखा। भोंदू, यह क्या, इतना बड़ा पतीला, इसमें तो पूरी बारात का खाना बन जाएगा। मगर यह है किसका, कौन छोड़ गया है इसे? भोंदू आवाज लगाते हुए, ए भैया, इस पतीले का मालिक कौन है भैया? किसका है ये पतीला? कोई नहीं था। भोंदू, क्या महाराज, अनाथ हो, तुम्हारा मालिक कौन है? तुम ही बता दो। चलो तुम मेरे साथ चलो। उसने पतीला उठाया तो उसके नीचे दस रुपए का नोट था। भोंदू, यह क्या टेन रुपीस? लगता है प्रभु आज मेहरबान है, लॉटरी लग गई लॉटरी। आवाज, ये रुपए तुम्हारी मदद के लिए है, इनसे इस पतीले में केवल बिरयानी बनाना, केवल बिरयानी। भोला, ये कौन बोला? प्रश्नवाचक चिन्ह। कोई आदमी तो यहाँ है ही नहीं। प्रभु रक्षा करना। वह पतीला और रुपए लेकर भाग गया। घर आकर भोंदू, माँ, ओ माँ, माँ, अरे बबुआ, तू अभी क्यों आ गया? अगर तेरे बापू को पता चला ना तो तेरे साथ मुझे भी इस घर से निकाल देंगे। मैं खिड़की खोल दूंगी, तू जा और रात में चुपके से आ जाना। अभी चला जा। भोंदू, ठीक है, पर यह पतीला तो रख लो, इसे कहाँ लेकर जाऊं? माँ, इतना बड़ा पतीला कहाँ से उठा लाया? भोला, जंगल से, और ये देखो दस रुपए का नोट भी मिला। माँ, बेचारा यह अनाथ है, अब से ये भी हमारे साथ ही रहेगा। माँ, पतीला कोई अनाथ होता है क्या? भोंदू, माँ, मैं सच कह रहा हूँ, जंगल में पता नहीं किसकी आवाज आ रही थी, हम दोनों डर गए। माँ, अरे कैसी बातें कर रहा है, सच में तू भोंदू है, तभी तुझे सब पागल बनाते हैं। इसे नीचे रख और तू जा यहाँ से। सुन, दस रुपए है ना तेरे पास, इनसे कुछ खा पी लेना। भोंदू, ना ना ना। माँ, डरावनी आवाज बोली कि इनसे सामान लेकर पतीले में बिरयानी बनानी है। माँ, मेरे बेटे, तू सच्ची में इतना भोंदू क्यों है? भोंदू, माँ, ये बिरयानी के रुपए हैं। माँ, भोंदू, आज तो तूने समझदारी की बात कर दी।
अरे, इन रुपयों से तो इस पतीले में खूब सारी बिरयानी बन जाएगी। तू उसे बेच देना, कोई काम होगा तो तेरे बापू तुझे वापस घर बुला लेंगे। भोंदू, सच्ची। भोंदू बाजार से सामान लाता है। माँ और भोंदू दोनों मिलकर बिरयानी बनाते हैं। माँ, बहुत स्वादिष्ट बनी है। भोंदू, माँ, इतनी सारी बिरयानी का क्या करें? माँ बिरयानी को दो बड़े डिब्बों में डालकर देती है। माँ, तू ऐसा कर, खेतों की तरफ चला जा, वहाँ बहुत सारे मजदूर काम करने के लिए आते हैं, वह ले लेंगे। और हाँ, तेरे लिए बचा कर रख दी है, इसमें से मत खाना। सुन बेटा, किसी को भी मुफ्त में मत देना, सबसे एक एक रुपया लेना। भोंदू, हाँ ठीक है। भोंदू खेतों के पास बिरयानी के डिब्बे और बड़े बड़े पत्ते लेकर बैठ गया। भोंदू आवाज लगाते हुए, बिरयानी बिरयानी, गरम गरम बिरयानी, अरे कोई ले क्यों नहीं रहा भैया? अरे भैया, बिरयानी खा लो, बहुत गर्म है। मजदूर, नहीं भाई, रहने दो, मैंने खाना खा लिया है, वैसे भी बहुत थका हुआ हूँ। ए भैया, आराम करने जा रहा हूँ। भोंदू, अरे एक बार खाकर तो देखो, मजा आ जाएगा, तुम्हारी सबरी थकान गायब हो जाएगी। हाँ भैया। मजदूर, अच्छा तो आप इतना कह रहे हो तो लाओ खिला दो भैया। मजदूर ने पहला निवाला आराम से खाया, उसके बाद सारी गपागप खा गया। मजदूर टकार मारते हुए, वाह भैया, सच्ची में मजा आ गया भैया, ये तो चमत्कारी बिरयानी है, मेरी सारी थकान गायब हो गई। मजदूर ने खेतों में आकर बाकी मजदूरों को ये बात बताई। सबने आकर भोंदू की बिरयानी खाई। भोंदू सबसे रुपए लेकर वहां से चला गया। भोंदू, वाह, इतनी सारे रुपए हो गए, माँ खुश हो जाएगी, बापू को पता चलेगा तो मुझे घर में आने देंगे। बुढ़िया कोने में सिमटी हुई, बेटा, ओ बेटा, थोड़ी मदद कर दो। भोंदू ने उसे एक सिक्का दे दिया। बुढ़िया, सुनो बेटा, तुम्हारे पास कुछ खाने को है तो दे दो, मैंने दो दिन से कुछ नहीं खाया, मेरी जान निकल रही है, मैं अपनी जगह से हिल भी नहीं सकती। भोंदू ने डिब्बा खोल कर देखा। भोंदू, सारी बिरयानी खत्म हो गई है, ये लो थोड़ी सी बची है। बुढ़िया ने बिरयानी खाए। बुढ़िया, ये तो बहुत स्वादिष्ट है, ऐसा लग रहा है कि मुझ में जान आ गई। तुम बहुत खुश रहो बेटा। भोंदू खुश होकर, रुपया मिल गया, आशीष मिल गया, रुपया मिल गया, आशीष मिल गया। माँ, क्या बदबदर रहा है? भोंदू, माँ, बिरयानी सारी बेचकर आ गया और रास्ते में एक बूढ़ी माई मिली थी, उसने खूब आशीष दिया। माँ, अरे पकड़, कहीं गिर ना जाऊं। भोंदू, माँ, माँ, मेरे बेटे ने एक दिन में इतने रुपए कमा लिए, भगवान, यह कोई सपना तो नहीं। भोंदू, माँ, तुम भी बिरयानी खाओ, सब कह रहे थे कि यह बिरयानी चमत्कारी है, इसे खाते ही उनका जी मन अच्छा हो गया। पिता, अरे सुनती हो, कहाँ हो? माँ, अरे भोंदू, तेरे बापू आ गए, तू अंदर वाले कमरे में जाकर छिप जा। भोंदू भागकर कमरे में छिप जाता है। माँ, ये लो पानी पी लो। पिता, भोंदू आया था क्या यहाँ? माँ, नहीं नहीं, वो नहीं आया। पिता, सच सच बताओ, क्या खिचड़ी पकाई है? माँ, खिचड़ी खिचड़ी नहीं, हमने तो बिरयानी पकाई थी। पर आपको ये बात कैसे पता चली? पिता, आते समय खेतों वाले मजदूर मिले थे रास्ते में, बोल रहे थे तुम्हारा बेटा आज बिरयानी लाया था, वह कमाल की थी, उसे बोलना कि कल भी ले आए। माँ, अच्छा, उसने सच में क्या ऐसा ही बोला? पिता, हाँ, यह क्या माजरा है भाई, भोंदू ने कोई काम शुरू किया है तो बताओ, मैं उसकी पूरी पूरी मदद करूंगा। सौतेला हूं तो क्या हुआ, हूं तो बाप ही। एक बरस का था जब तुमने उसे मेरी गोद में दे दिया था। मेरी कोई औलाद नहीं है, मुझे बाप होने का एहसास उसी ने करवाया है। तुम क्या सोचती हो, उसे घर से निकालकर मैं खुश रहता हूँ भला? वह भोंदू नहीं, भोला है। सब उसे बुद्धू बनाकर अपना मतलब साधते हैं। बस यही चाहता हूँ वह अपने पैरों पर खड़ा हो जाए, नहीं तो हमारे जाने के बाद ये गांव वाले उसे जीने नहीं देंगे। माँ, ना ना, आप ऐसा मत कहिए, मैं जानती हूँ आप उसे बहुत प्यार करते हो। कुछ हो जाए, आज तक आपने उसे कभी नहीं छुआ। ये गांव वाले तो अपनी औलाद की गलती पर उसे मार मार कर अधमरा कर देते हैं। पिता, धत, एक ही तो बेटा है, पीटने के लिए थोड़े ही ना है। सुनो, कहाँ है वह, बुला लो। माँ, वह तो। पिता, मैं तुम्हें भी अच्छे से जानता हूँ, जहाँ छुपाया है बुला लो। माँ, भोंदू, अरे ओ भोंदू। पिता, भोंदू आजा बेटा, ये घर तेरा है। भोंदू चुपचाप गर्दन लटकाए सामने आ गया। माँ, सुनिए जी, मैंने आप लोगों के लिए बिरयानी बचा कर रखी है, अभी लेकर आती हूँ। भोंदू, बापू माफी, मैं आपसे बिना पूछे घर में आ गया। माँ, लो आप लोग भी खाओ। पिता, रे, ये तो वाकई में काफी स्वादिष्ट बिरयानी है भैया। अरे सुनो, भोंदू की कमाई का एक पैसा भी खर्च मत करना, संभाल कर रखना। बिरयानी बनाने के रुपए मैं तुम्हें दूंगा। भोंदू की बिरयानी खूब बिकने लगी। वह जितनी भी लाता सब बिक जाती। सारे कासगंज में भोंदू की बिरयानी चर्चित हो गई। एक दिन भोंदू बिरयानी बेचकर वापस आ रहा था, तभी कासगंज के एक बदमाश राघव ने भोंदू का रास्ता रोक लिया। राघव, अरे भैया, क्या बात है, तुम्हारी कमाई तो रोज बढ़ती जा रही जा रही है। हाँ भैया, राज क्या है, ये बिरयानी कैसे बना रहे हो? मतलब कोई मसाला वसाला है तो बताओ भाई हमें भी। भोंदू, ना ना, मैं नहीं बताऊंगा, माँ ने बताने से मना किया है। राघव, भगवान कसम भैया, मैं किसी को नहीं बताऊंगा। अब बताओ तो सही क्या राज है? भोंदू, राज दो पतीले में है। मुझे जंगल से एक बहुत ही बड़ा पतीला मिला है, उसमें लाजवाब बिरयानी बनती है, कोई झंझट नहीं। राघव, अच्छा तो ये बात है, इस पतीले का कमाल है सब। आधी रात को राघव खिड़की से भोंदू के घर की रसोई में घुस गया।
राघव, अच्छा तो यह है चमत्कारी बिरयानी बनाने वाला पतीला। अरे बाबा, ये तो बहुत बड़ा है भैया, इसे बेच भी दूं तो बहुत अच्छा माल मिलेगा। राघव एक हाथ से पतीला उठाने की कोशिश करता है, फिर दोनों हाथों से कोशिश करता है, पर दूर जाकर करता है। राघव, ये पतीला देखने में इतना भारी तो नहीं लगता, चलो दोबारा उठाता हूँ। उठाने पर पतीले में से एक हाथ निकलकर राघव को दूर फेंक देता है। राघव, अरे तेरी इतनी हिम्मत, रे बेटा रुक, तुझे अभी बताता हूँ। दूसरी तरफ कमरे में पिता, सुनो, भोंदू की कमाई के रुपए लेकर आओ, देखूं तो कितने हो गए हैं। माँ रुपयों की गड्डी ले आती है। पिता, एक हजार, दो हजार, तीन हजार। माँ, अरे इतनी रात को क्यों हिसाब करने में लगे हुए हो, सुबह कर लेना। पिता, अरे यूं ही देख रहा था कि कितने हो गए हैं। साहूकार अपनी जमीन का टुकड़ा बेच रहा है, सोच रहा हूँ भोंदू के लिए खरीद लूं, वो जमीन सोना है सोना। तभी रसोई से बर्तन खड़खड़ाने की जोर से आवाज आई। राघव, आह, मर गया रे बाबा, इतनी जोर से धक्का तो कोई पहलवान भी नहीं मारता। इतने में भोंदू, माँ और पिता वहां आ जाते हैं। पिता, ए, तुम यहाँ क्या कर रहे हो रे? माँ, देखते नहीं, ये चोरी करने आया है यहाँ, मारो इसे। राघव, नहीं नहीं, मारना नहीं मुझे, पहले ही इस पतीले ने ऐसा धक्का मारा कि मेरी कमर ही टूट गई है। पिता, तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई, पंचायत में तुम्हारी शिकायत करूंगा। राघव, मुझे माफ कर दो भैया, तुम जो सजा दोगे मैं भुगतने के लिए तैयार हूँ, इस बार माफ कर दो भैया। भोंदू, राघव, इसलिए तुम पूछ रहे थे कि तुम्हारी कमाई का राज क्या है, ताकि चोरी कर सको। चोरी करना अच्छी बात नहीं है। राघव, चोरी तो क्या, मैं किसी दूसरे की चीज की ओर आंख उठाकर देखूंगा भी नहीं, मुझे माफ कर दो। पिता, अरे चलो निकलो यहाँ से, पंचायत के लिए तैयार रहना भैया। माँ और पिता भी रसोई से चले गए। तभी भोंदू रसोई से बोला। भोंदू, माँ, ओ माँ, बापू, जल्दी आओ। पिता, अरे क्या हुआ, क्यों चिल्ला रहा है? भोंदू, माँ, पतीली में से आवाज आ रही है। माँ, अरे तू फिर से शुरू हो गया, कल से कह रहा है पतीला बोल रहा है। पिता, अरे बेटा, तेरा ये भ्रम है, पतीला नहीं बोलता। तभी पतीले से आवाज आई। आवाज, तुम इंसान भी ना, किसी पर भी इतना जल्दी विश्वास नहीं करते। माँ, अरे भगवान, ये तो सच्ची में बोल रहा है। आवाज, हाँ हाँ हाँ, अब तुम लोग मेरी बात ध्यान से सुनो। इसमें चमत्कारी बिरयानी बनती है, जो भी खाता है उसका कल्याण होता है, और ये पतीला निस्वार्थ आदमी को ही मिलता है। भोंदू ने कभी किसी का बुरा नहीं किया, इसीलिए उसे यह पतीला मिला। बिरयानी ने अपना काम कर दिया है, अब तुम किसी भी पतीले में बिरयानी सारी बिक जाएगी। पिता, क्या सच में? आवाज, पर एक शर्त है, तुम लोग ये बात किसी को मत बताना, किसी का बुरा मत करना और लालच नहीं करना, दिन में केवल एक बार बनाना और बेचना।
गरीबों को मुफ्त में खिलाना। यदि लालच किया तो मेरा आशीर्वाद समाप्त हो जाएगा। माँ, नहीं नहीं, हमें तो केवल भोंदू के भविष्य की चिंता है, वह आपने दूर कर दी। आवाज, अच्छा चलो मैं अब चलता हूँ, अब किसी और अच्छे इंसान की सहायता करनी है। पतीला जोर से घूमा और धुएं में परिवर्तित होकर अदृश्य हो गया। उसकी जगह चावल के कुछ दाने थे। पिता ने चावल के दाने उठाकर कुछ भोंदू को दिए और कुछ माँ को दिए। भोंदू, माँ इन्हें घर के रखे चावलों में मिला दो। पिता, चल बेटा, इन्हें पूजा घर में रख दे। भोंदू ने चावल के दाने पूजा घर में रखे। तीनों ने हाथ जोड़कर भगवान को प्रणाम किया। इस कहानी से आपने क्या सीखा? नीचे कमेंट में हमें जरूर बताएं।